आज मैं बताऊंगी कि आप छत पर बिल्कुल फ्री में ढेर सारी सब्जियां किस प्रकार से उगा सकते हैं। अगर आप पहले से उगाते हैं तो बरसात में आपको किस प्रकार से सब्जियां लगाना है, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो मैं इस वीडियो में आपको सभी जानकारी देने वाली हूँ कि ग्रो बैग आप घर पर किस प्रकार बना सकते हैं, साथ में आप मिट्टी को भी अच्छा किस प्रकार बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो जो भी तरीके मैं आपको बताऊंगी उनमें आपका कोई भी पैसा खर्च नहीं होने वाला है। साथ में आप छत पर ही अच्छी और ढेर सारी सब्जियां उगा सकेंगे। तो सभी जानकारी के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना है। तो मेरा नाम है उर्मिला, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel village terrace garden में। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें आगे भी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। तो अब मैं जो सब्जियां लगाने वाली हूँ अपने घर की छत पर, वो बरसात के लिए मैं उगाने वाली हूँ। तो ये ग्रो बैग मैंने घर पर ही बनाया है और मैंने इसमें गर्मियों की सब्ज़ी लगाई थी। तो गर्मियों की सब्ज़ी अब ख़त्म हो गई है, तो अब मैं इसी ग्रो बैग में फिर से बरसात वाली सब्ज़ी लगाने वाली हूँ। तो इसके पहले हमें इसे खाली करना होगा, क्योंकि हमें कभी भी इस तरीके से मिट्टी भरे हुए ग्रो बैग में हम कोई भी पौधा लगाते हैं तो वो सही से ग्रो नहीं होता है। तो हमें तो जब हम एक पौधे लगाते हैं वो उससे हम पूरी हार्वेस्टिंग लेने के बाद उसे इस तरीके से पलटना ज़रूरी होता है, क्योंकि जो पौधा हम लगाते हैं उसमें बहुत सारी बीमारी आ जाती है और मिट्टी में भी जो हम खाद डालते हैं वो ख़त्म हो जाता है। तो इसके लिए हमें फिर से मिट्टी में ढेर सारी खाद मिलाना होता है जो हम अगली बेल लगाते हैं उसकी ग्रोथ के लिए। तो आपको इस मिट्टी को इस प्रकार से खाली कर लेना है और आपको इस मिट्टी को एक दिन के लिए धूप में सुखाना ज़रूरी है। जो भी मिट्टी में चींटियाँ, फंगस इस तरीके की कोई भी बीमारी होगी तो वो धूप की वजह से ख़त्म हो जाएगी और आपकी मिट्टी एकदम बारीक और अच्छी भी हो जाएगी। तो मैं जब भी ग्रो बैग भरती हूँ तो उसमें मैं किचन वेस्ट और गार्डन के पत्ते डालती हूँ, जिससे कि पौधे उगने के साथ ही उसमें खाद भी बन जाता है। तो उस खाद को मैं फिर पूरी मिट्टी में मिलाकर मिट्टी को और भी अच्छा कर लेती हूँ। इसके लिए हमें उसे पलटना ज़रूरी है, क्योंकि पूरी तरह खाद नहीं बनता है। जो हम पौधे की जड़ वगैरह डालते हैं तो वो कुछ पार्ट उसका खाद नहीं बनता है, इसलिए हमें उसे निकाल कर फिर से वही प्रोसेस करना होता है, जिससे कि वो खाद फिर दूसरे ग्रो बैग में बन जाता है।
तो आपको इस प्रकार से मिट्टी को पलटने के बाद इसमें जो भी इस तरीके की पौधे की जड़ वगैरह है और जो भी कंकर पत्थर है उसे हटा देना है। और अब इस मिट्टी को आपको एक दिन के लिए धूप में डाल देना है। और देखिए कितना सारा वेस्ट मटेरियल हमें इस मिट्टी से मिल गया है। तो इस वेस्ट मटेरियल को फेंकना नहीं है, इसका फिर से हम इसका हम फिर से यूज करेंगे जब हम ग्रो बैग को भरेंगे। तो धूप में सुखाने के बाद मिट्टी कुछ इस प्रकार की बराबर मतलब कि एक जैसी हो गई है। तो आप मिट्टी को फ्री में अच्छा बनाने के लिए अपने घर पर मौजूद चीज़ें डाल सकते हैं। जैसे कि आप मिट्टी में हल्दी पाउडर डालेंगे तो उससे आपके गमले या ग्रो बैग में चींटियाँ नहीं लगेगी, साथ में आपका पौधा भी सही से ग्रो होगा। और आप मिट्टी में राख डाल सकते हैं, कंडे की राख या लकड़ी की राख, इससे भी मिट्टी अच्छी रहेगी और कोई भी कीड़े वगैरह हमारी मिट्टी में नहीं लगेंगे। साथ में आप इसमें चूना भी डाल सकते हैं जो कि खाने में काम आता है, जो पुताई के लिए आता है, उस चूने का भी आप यूज कर सकते हैं। और मैं मिट्टी में डालती हूँ ढेर सारे नीम के पत्ते। तो नीम के पत्ते हमारे नीम खली का काम करते हैं और हमें मार्केट से फिर नीम खली मिलाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो नीम के पत्ते आपको सुखाकर मिट्टी में यूज करना है। साथ में आप प्याज के छिलके, लहसुन के छिलके, इन सभी को सुखाकर थोड़ी-थोड़ी मात्रा में मिट्टी में मिलाएंगे तो आपकी मिट्टी अच्छी हो जाएगी। और नाइट्रोजन के लिए मैं मिट्टी में मिलाती हूँ बची हुई चाय की पत्ती, जो कि चाय बनने के बाद बचती, उसे मैं धोकर धूप में सुखाने के बाद मिट्टी में यूज करती हूँ। तो इस तरीके से आप ढेर सारी चीज़ें फ्री की चीज़ों को मिलाकर मिट्टी को अच्छा बना सकते हैं। तो चलिए अब हम जानते हैं कि ग्रो बैग को कम मिट्टी में किस प्रकार से भरना है। तो इस ग्रो बैग में मैं लगाने वाली हूँ बेल वाली सब्जी। तो बेल वाली सब्जी के लिए आपको इस तरह की जगह चुनना है जहाँ पर आप इसे फैला सके। तो मैं यहाँ पर इस ग्रो बैग को रखने वाली हूँ क्योंकि यहाँ पर मैंने बड़ा सा रस्सी का जाल बना रखा है, तो इस जाल पर पौधे की बेल अच्छी फैल जाएगी। तो मैं इस्तेमाल करती हूँ पौधे लगाने के लिए फ्री के ग्रो बैग, जो कि मैं घर पर ही बनाती हूँ। तो ये देखिए, ख़राब पड़ी हुई बोरी से मैंने कितना अच्छा ग्रो बैग बनाया है बेल वाली सब्जियाँ लगाने के लिए। और मैंने इसमें ढेर सारे ड्रेनेज होल भी बनाए हैं ताकि बरसात में हमारी सब्जियाँ गल कर ख़राब ना हो। तो अगर आप बरसात में सब्जियाँ लगा रहे हैं तो आपको पानी निकलने के लिए गमले में अच्छे छेद बनाने ज़रूरी हैं।
तो इस तरीके से मैंने ग्रो बैग को अच्छे से सेट कर दिया है और अब हम इस ग्रो बैग को कम मिट्टी में भी भरेंगे, साथ में इसमें खाद भी बनेगा और हमारी मिट्टी भी कम लगेगी, जिससे कि हम कम मिट्टी में ही बहुत ज़्यादा पौधे लगा सकेंगे। तो ग्रो बैग को भरने से पहले हमें इसमें एक लेयर मिट्टी की बना देना है। जो हम किचन वेस्ट से खाद बनाएंगे तो उसका लिक्विड है जो इसी मिट्टी में रहेगा और बाहर नहीं निकलेगा, ताकि वो खाद जो बनेगा वो हमारे पौधों को लिक्विड के रूप में भी मिलता रहेगा। और अब हमें इस ग्रो बैग में भर देना है जो भी आपके पास किचन वेस्ट हो, गार्डन के सूखे हुए पत्ते हो, या आप कोई भी पेड़ पौधे के पत्ते ले सकते हैं, जैसे नीम के पत्ते, पीपल के पत्ते, आम के पत्ते, कोई भी पौधे हों उनके पत्तों को आपको धूप में सुखाकर इस तरीके से आप इस्तेमाल करेंगे तो एक तो आपका खाद भी बनेगा, दूसरा मिट्टी की भी बचत होगी और आपके छत पर ज़्यादा वज़न भी नहीं होगा। तो इस तरीके से मैंने एक लेयर इसमें मिट्टी की डाली है। उसके बाद मैंने जो भी सूखे हुए पत्ते, किचन वेस्ट था उसे डाल दिया है और अब मैं इसके ऊपर फिर से मिट्टी को भर रही हूँ। और अब आपको इस तरीके के कागज़ का भी इस्तेमाल आप चाहें तो कर सकते हैं। तो अब मैं एक लेयर इन कागज़ की बना रही हूँ। तो कागज़ को आपको इस तरीके से तोड़ तोड़ कर डालना है ताकि ये अच्छे से और जल्दी से ये खाद में परिवर्तित हो सके। और अब मैं डाल रही हूँ जो हमने मिट्टी में से वेस्ट मटेरियल निकाला था, पेड़ पौधे की जड़ और पुराना किचन वेस्ट जो कि पूरी तरीके से खाद नहीं बना था, तो उसकी भी मैंने इस तरीके से एक लेयर बना दी है। और आपको ग्रो बैग को एक दो बार इस तरीके से उठाकर रख देना है, जिससे कि ये सभी चीज़ बराबर हो जाएंगी, आपका ग्रो बैग तिरछा नहीं होगा। और आपको ये किचन वेस्ट और सूखे हुए पत्ते हैं, इन्हें अच्छे से दबाकर भरना है। अगर इनमें गैप रहेगा तो हमारा ग्रो बैग देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो इस तरीके से मैंने इसे भर लिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मिट्टी। तो मिट्टी को आपको एकदम ग्रो बैग में नहीं भरना है, थोड़ी-थोड़ी कर कर भरना है और हाथों से अच्छे से इसे फैलाना है ताकि ये नीचे तक जो हमने वेस्ट मटेरियल डाला है वहाँ तक अच्छे से भर जाए। अगर हम इस तरीके से मिट्टी भरेंगे तो हमारा ग्रो बैग बहुत ही अच्छा भराएगा और देखने में भी ये बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसे मैं थोड़ा खाली रखने वाली हूँ, क्योंकि जब बाद में हम इसमें पौधे लगा देंगे तो बेल वाली जो सब्जियां होती है उनकी जड़ ऊपर दिखने लग जाती है, तो बाद में फिर हमें उन्हें मिट्टी से ढकना ज़रूरी होता है। तो इसलिए मैं इसे थोड़ा खाली रखने वाली हूँ। तो आप भी अगर बेल वाली सब्जियां लगा रहे हैं तो आप भी ग्रो बैग को खाद पानी देने के लिए थोड़ा खाली रख सकते हैं। तो इस प्रकार से मैंने इसे पूरा भर लिया है और चलिए अब हम इसमें पौधे लगाते हैं। तो मैंने पौधे पहले ही तैयार कर लिए हैं, आप चाहें तो इसमें डायरेक्ट बीज भी लगा सकते हैं। तो इस ग्रो बैग में मैं ये गिलकी का पौधा लगाने वाली हूँ। इन्हें मैंने मई के महीने में ही लगा दिया था, जिससे कि ये पौधा देखिए कितना बड़ा हो गया है। और गर्मियों में अगर आपके बीज सही से ग्रो नहीं होते हैं तो आप इस तरीके से बीज लगा सकते हैं। टब में इन पॉलीथीन को रखकर टब में अगर आप पानी डालेंगे तो इनमें मॉइस्चर बना रहेगा और आपके बीज गर्मी में भी बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाएंगे। डिटेल वीडियो चैनल पर है, आप चाहें तो उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो इतने बड़े ग्रो बैग में मैं एक ही पौधा लगाने वाली हूँ। तो जब भी आप इस तरीके से पौधे लगाएं, अभी गर्मियां हैं तो आप शाम के टाइम ही रिपोर्ट करें। अगर आप सुबह के टाइम करेंगे कुछ चांस है कि आपका पौधा ख़राब भी हो सकता है या उसकी पत्तियां भी सूख सकती है। इसलिए आपको इसे शाम के टाइम अगर पौधे बनाकर आप रिपोर्ट कर रहे हैं तो शाम के टाइम करें। तो पौधा लगाने से पहले हमें मिट्टी थोड़ी निकाल लेनी है, क्योंकि हम इस पॉलीथीन में जो भी मिट्टी है उसे नहीं हटाने वाले, क्योंकि पौधा बहुत बड़ा हो चुका है और इसकी जड़ें भी बहुत गहरी हो गई हैं। तो हम पूरी मिट्टी को निकाल कर इसमें सेट कर देंगे, जिससे हमारा पौधा ख़राब होने के चांस बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने मिट्टी को हटाकर इसे अच्छे से बीच में रख दिया है और आसपास से मैंने जो मिट्टी निकाली थी उससे इसे पूरा ढक दिया है, जो वो पॉलीथीन में मिट्टी है उसे। तो पौधा बड़ा हो गया है तो ये झुक रहा है, इसलिए मैंने इसे इस तरीके से डंडी से सहारा दे दिया है। तो इस तरीके से मैंने इसे मिट्टी से पूरा कवर कर दिया है। जो इस पौधे के साथ मिट्टी थी वो अब नहीं दिख रही है। तो इस पौधे की बेल को ऊपर ले जाने के लिए मैंने ली है ये इस प्रकार की रस्सी, जिसमें मैंने नीचे इस तरीके का तार लगा रखा है, जिसे मैं इस तरीके से मिट्टी में दबा रही हूँ। तो अब ये इस रस्सी के सहारे ऊपर रस्सी के जाल पर पहुंच जाएगा। और इस पॉलीथीन को अब हम फेंकेंगे नहीं, फिर से इसमें पौधे लगा देंगे। अब हमारा पौधा लगकर तैयार हो गया है और अब हमें इसमें दे देना है अच्छी तरीके से पानी। तो इस तरीके से आप ढेर सारी सब्जियां अपने घर की छत पर लगा सकते हैं। लौकी, करेला, बैगन, मिर्च, टमाटर, इस तरह की जो भी सब्जियां हैं उन्हें आप छत पर आसानी से उगा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप बिना खर्च के ही घर की छत पर ढेर सारी सब्जियां बिल्कुल फ्री में उगा सकते हैं। और अगर आप पहली बार उगा रहे हैं तो बारिश का मौसम बहुत ही अच्छा होता है, इसमें कम केयर में पौधे आसानी से ग्रो हो जाते हैं और बारिश में हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी होती है। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।